पहले बीवी को किरियोसन तेल चीट कर उतारा मौत के खाट फिर थाने में किया सोहर ने सरेंडर आपको बता दे थनबात के वासेपुर में एक मौत के प्यासे सोहर ने अपने ही बीवी को पहले किरियोसन तेल चीट कर मौत के खाट उतार दिया उसके बाद खुद थाने में जाकर आत्म समर्पन कर दिया घटना बैंग और थाना च्छेतर के वासे पुर्गी है जहां राजू नमक पलंबर का काम करने वाला इवक ने अपनी वीवी से बार बार होने वाले जगले से निजात पाने के लिए उसे मौत के घाट उतार दिया और अपने एक बच्चे के साथ थाने में जाकर सरिंडर किया जबकि दूसरा बच्चा ननी हाल में तहता है घटना के बाद पुलिस मौके पर पहुँची और सब को कबजे में लेकर पोस्पार्टम के लिए भेजने की तयारी में जुट गई है इधर सरयाम हुए इस घटना के बाद इलाके में मातमी सरनाटा पसर गया है बैंक मौन में ठाना प्रभारी प्रंधिर कुमार ने बताया कि युवक पुलिस हिरासत में है और पुलिस आगे की चान बिंग कर रही है ताकि घटना के बारे में और अधिक जनकारी कठा की जा सके एवं आरोपी को कठोर से कठोर सजा दिलाज जा सके आग लगाने का का यदा शाना में अब सच क्या है लड़का को वी आद बैक वी लड़का से जब हम बच्चा लेकर आए तो लड़का से पूछें कि तू नाइसा क्यों कर दो तो लड़का का कहना है कि हम उसको आग नहीं लगाए हम बुझाने मेरा भी पुरा ज़ला हुआ सरीर देख सकते हैं ओपर इसका मां मार चुकी है और उसका परिवार को हम ठाना से लाकर भी आट्षा हुआ हैं लड़का सरफरा टैप का था एक दम मतलब के हमेशा जो है उसको टोचर करना दारू पीना आई करना जो है लंगा घुमना आई करना बहुत तरह करना तो लोग आया था पंचेतिविति किये तो इसका इतना आतंग था कि आतंग का वज़ा से इसका भाई अपना भाई सगा भा